नहीं आज हम बर्गर नहीं बना रहे हैं ये इसकी टिकी बना रहे हैं और बड़ी आसानी से बनती है बड़ी टेस्टी बनती है पैन में मैंने तेल गरम कर लिया और इसमें जीरा डाल दिया है और साथ में डाल दिया है बारी कटे हुए प्यास बड़े सिंपल इंग्रेडियंट से ये टिकी बनती है बड़ी टीस्टी लगती है और इसको आप मतलब पराठे वगरे में लगा के as a frankie भी खा सकते हैं तो देखिए प्यास जब तक हो रही है तो ये मैंने जो सोया चंग सोते हैं इसको पानी में पहले भिगो दिया था अच्छे से नरम हो गया तो उसको पीस लिया है और ये प्यास हो गया है तो इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं जैसे की धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और जरा सा गरम मसाला इन सब को चला के और फिर जब हमने जो सोया चंग स पीसे थे ना उसको इसमें मिक्स कर देंगे सोया चंग स को हमें तीन से चार मिनिट भूनना है ताकि इसका कच्छा पन नहीं लगे और लगे तो आप थोड़ी सी पानी इसमें सीच सकते हैं तो एक मॉइस्ट रहेगा बहुत ड्राइनेस नहीं आएगी और अब हम इसमें पेस्ट डालेंगे तो ये है अदरक, लहसुन, मिर्ची और जीरे का पेस्ट इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो ये मसाला मैं हमेशा बना के रखती हूँ और कई सारी चीजों में डलता है और फिर साथ में मैंने डाल दिया ये पनीर ग्रेट करक और सारी चीजों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और ये मैंने आलू भी बॉइल किये थे तो आलू भी ग्रेट करके इसमें मिला देंगे आप ये दी चाहें तो इस स्टेज पे कुछ हरी सब्जियां भी बारी काट के डाल सकते हैं बट मैंने इसको सिंपल ही रखा है अभी इसमें डाल दिया है नमक स्वादा नुसार अब बाइंडिंग के लिए दो आप्शन है या तो आप बेसन को हलका सा रोस्ट कर लें ये मैंने लिया है भूने हुए चने का पाउडर उसको पीस लिया था उसके छिलके निकाल के पीस लिया था तो अलग से भूनना नहीं पड़ता है तो ये भी हमारे घर में रहता है त तो तुरंत आप इसको पीस के डाल सकते हैं नहीं तो फिर बेसन भून के और कैस की फ्लेम बंद कर देंगे और ठंडा हो जाने देंगे ताकि हम इतना हीट रहे कि हम सह सके और बस इसकी मन चाहे शेप में टिक्या दे दीजिए तो अब बर्गर बना रहे है तो मैंने गोल शेप दिया है और इसको हम शेलो फ्राइ कर लेंगे अब ही जैसे हरी मटर का सीजन है तो आप इसमें हरी मटर भी डालेंगे ना तो वो भी बड़ी अच्छी लगेगी तो दूनों साइट से उसको गोल्डें से एक लिया और ये मैंने बर्गर बन ले लिया है और इसको भी और जो भी आपको विश्टबिल्स लगानी है वो और मैंने चीज स्लाइस भी लगा दिया है तुड़ा सा पीजा सीजनिंग और ये टिकी रखके बगर उसके ऊपर थोड़ा सा टमेटो केचप भी मैंने लगा दिया है और इसको दस सेकेंड के लिए माइक्रोवन कर देंग